आंध परदेश के स्री हरी कोटा में सोंबार को भारती अंत्रिक्ष अनुसंधान संगठन इस्रों ने 2022 के अपने पहले प्रक्षेपन अभ्यान के तहट धरती पर नजर रखने वाले सेटलाइट EOS04 और दो छोटे उबगरहों को PSLV C-52 के जरिए सोंबार को शफलता पुरव अंत्रिक्ष की कक्षा में अस्थापित कर दिया इस्रों ने इसे अद्भुत उपलब्दी बताया है परदान मंत्री नहिंद मोदी ने इस सफलता पर भारत के वैग्यानकों को बधाय दी है भारती अंत्रिक्ष अनुसंधान संगठन के प्रक्षेपन यान PSLV ने अंत्रि इसके 69 बजे उरान भरी और तीनों उपरों को अंत्रिक्ष की कक्षा में अस्थापित कर दिया इस जिरो फोर एक रडार इमेजिंग सेटलाइट है जिसे क्रिशी वानिकी और विक्षा रोपन मिठी की नमी और जल्व विज्यान तथा बाढ़ मांचित्र जैसे कामों एव के अध्यक्ष एस सोमनात ने सफलता पूर्वक प्रक्षेपन के बाद कहा PSLVC-52 EOS04 मिशन सफलता पूर्वक पुरा कर लिया गया है संयोग से यह प्रक्षेपन सोमनात के हाल में अंत्रिक्ष विभाग के सचीव और अंत्रिक्ष आयो के अध्यक्ष का कारभार समालने के से बाद पहला अभियान भी है 19 मिट की उरान के बाद सेटलाइट निर्धारित कक्षा में स्थापित हुआ का कॉंग्रेस ने गुजरात के एबीजी सिप्यार के जरिये 22,842 करों रुपे से अधिक की कथित बैंक धोका धरी मामले में सरकार को घेरा है पार्टी का कहना है क कि सिकायत के वावजूद CBI ने मामला दर्श करने में देर क्योंकि प्रोस्टेट ग्रंथी में होने वाले कैंसर को प्रोस्टेट कैंसर कहा जाता है प्रोस्टेट कैंसर तव सुरू होता है जब प्रोस्टेट ग्रंथी में कोशिकाएं नियंतरन से बाहर होने लगती है प् प्रारंबिक पहचान और व्यक्तिकत इलाज के साथ प्रोस्टेट कैंसर में सुधार हो सकता है प्रोस्टेट पुर्सों में अक्रोट के आकार की गरंथी है जो ब्लेंडर के ठीक नीचे और मलासे के सामने मुत्रमाग यूरेथरा के पास इस्थित होती है एक आदमी की उम्र के अनुसार प्रोस्टेट का आकार बदल सकता है छोटे पुर्सों में या अक्रोट के आकार का होता है जबकि अधिक उम्र के पुर्सों में या बहुत बड़ा हो सकता है पिसाब करने में मुस्किल या जलन होना मुत्र में खून आना मुत्र विसरजन के दौरान दर्द हो वाला या कैंसर कितना कम या ज्यादा घातक है इससे हर साल हजारों पुरुष अनावश्चक उपचार से बच सकेंगे Cambridge University के सोथकरताओं ने कारवन 13 यानि कारवन का गएर रेडियो धर्मी रूप को एक विशेश प्रकार के अनुसे जोर कर टूमर के पास एक नस में इंजेक्ट किया उन्होंने पाया कि चूमर ने कारवन 13 को नस में रोके रखा इससे संकेत मिले की नस में लेक्टेट की उचमात्रा है जिससे कैंसर के घातक होने का पता लगा अध्यन में सामिल डॉक्टर निकिता सुसंत सेव ने कहा कि प्रोस्टेट कैंसर के इलाज में यह सफलता डॉक्टरों को एक कदम आगे ले जाती है ब्रिटेन में हर साल 52,000 पूरुस प्रोस्टेट कैंसर का सिकार होते हैं जिन में से करीब 30,000 कम जोखिम वाले ट्यूमर से ग्रस्थ होते हैं जाच के मजूदा तरीकों में घातक और कम घातक ट्यूमर के बीच अंतर करना कठिन होता है विशेश रूप से प्रारमभिक अवस्था में यह काम ज्यादा कठिन होता है कुछ पूरुशों के लिए यह ट्यूमर घातक होता है जबकि कई में यह धीरे-धीरे पनपता है और कभी भी कोई समस्चा पैदा नहीं करता नतीजन ब्रिटेन में हर साल कम से कम बीस हजार प्रूस अनावशक सरजरी या रेडियो थेरेपी से गुजरते हैं मजूदा समय में डॉक्टर टी का या मराई स्कैन के जरिए ट्यूमर के आकार का पता तो लगा सकते हैं लेकिन इसकी सक्रियता का नहीं अंत्रिक्ष में मजूद चीनी अंत्रिक्ष यान ने खराब हो चुके एक उपगड़ा को उठा कर प्रिथिवी के कच्छा में फेक दिया यह हर्कत अंत्रिक्ष यानों की गतिविधी पर नज़र रखने वाली एक कंपनी ने देख लिए Center for Strategic and International Studies and Secure World Foundation के पिछले माह हुए एक वेबिनार में डॉक्टर ब्राइन फ्रूवेलिंग ने ये जानकारी दी वह अमेर्की कंपनी एक्सो अनलेटिक सॉलूशन में चीफ स्पेस सिचुएशनल एवेनेस आर्टिटेक्ट हैं यह कंपनी विशाल आप्टिक दूर्विनों के एक व्यापक वैस्विक नेटवर्क का उप्यो करते हुए उपगरों की स्थिती को ट्रै करती है गौरपतल है कि बीते जनवरी में एक चीनी उपगरह एक निश्क्रिय सेटलाइट को दबोस्ता दिखा था जानकारी के मुताबिक 22 जनवरी को चीनी अंत्रिक्षियान SJ-21 अपनी निवधारी जगह से हटकर निश्क्रिय किये जा चुके उपगरह कंपास G-2 की ओर बढ़ता हुआ देखा गया था कुछ दिन बाद कंपास G-2 से जुरा SJ-21 उसकी कक्षा को बदलता पड़ा गया हानाकि चीनी अधिकारियों ने अभी तक किसी ऐसे अंत्रिक्षियान के होने की पुष्टी नहीं किया है SJ-21 अक्टूबर 2021 में लॉंच किया गया था अब वो कॉंगो बेशिन से कुछ उपर एक भू एस्थेटिक कक्षा G-E-O में लौट चुका है 2020 में अपनी Counter Space Report में The Secure World Foundation ने कहा था कि इस बात के पक्के सबूत है कि चीन और रूस Counter Space यानी प्रती अंत्रिक्ष छमताओं वाली प्रोधिगी की पर काम कर रहे हैं इसका आसे अंत्रिक्ष पनालियों को नश्ट करने की छमता से है वैसे चीन के आधिकारिक बयान अंत्रिक्ष में शांति पूर्ण उद्येशों को पूरा करने से ही जुरे रहे हैं वैग्यानिकों की माने तो मलवा हटाने में कुछ भी गलत नहीं है अंत्रिक्ष के कवार की सफाई के लिए दूसरे देशों ने भी ऐसी प्रोधोगी किया या तो लांच कर दी है या वे उन्हें तयार कर रहे हैं हलाकि कच्रार निस्तारं की प्रोधोगी की तयार करने और अमल में लाने की चौतरफा कोशिसों के वावजूद कुछ अमेरिकी अधिकारियों ने स्जे 21 जैसी चीनी उपगड़ों को लेकर चिंता जताई है अमेरिकी अंतिष्ट कमांड के कमांडर जेंस डिकंसन ने अप्रेल 2021 में का था कि चीन के स्जे 21 जैसी टेकनलोजी भविस्क की किसी प्रणाली के तहट दूसरे उपगड़ों को दबोशने में इस्तमाल की जा सकती है टेडी बियर पुरी दुनिया में लोग प्रिये है पर इसके लोग प्रिये बनने की कहानी भी कापी दिल्चस्प है धरसल अमेरिकी राष्ट पती थियोडोर रुजवेल्ट की समती के बाद ही पहली बार वर्स 1903 में इसे दुनिया के सामने लाया गया था 15 फरवरी 1903 को मौरिश मिक्टॉम ने हाथ से बनाए गोल मटोल मासूम से दिखने वालू की सकल के दो सौप्ट ट्वाइ बजार में उतारे तो इन्हें टेडी नाम दिया यह टेडी बियर से दुनिया की पहली मुलाकात थी इस बात से बहुत कम लोग वाकिफ हैं कि अमेरिका के ततकालिन राष्टपती थियोडो रुजवेल्ट को लोग प्यार से टेडी बुलाया करते थे और मिक्टॉम ने अपनी खिलोने का नाम टेडी रखने के लिए खास से राष्टपती रुजवेल्ट से इजाजत ली थी उन्होंने इसके लिए बाकाइदा उन्हें एक अरजी बेजी और राष्टपती ने खुसी खुसी इसके लिए अपनी अनुमती दे दी उस वक्त मिक्टॉम और रुजवेल्ट दोनों में से किसी को भी यह असास नहीं होगा कि एक दिन उनका यह खिलोना दुनिया भर के बच्चों की पहली पसंद बन जाएगा बता दें कि पूरे विश्व में दस फरवरी को टेडी डे मनाया जाता है इसके बाद भी टेडी बियर अमिर्का में लोग पर यह नहीं था बात 1903 की है लिप जिंग टॉइफेर में जर्मन टॉइमेकर मार्गरेट स्टिफ ने 3000 टेडी बियर नियुवर्क के एक खड़िदार को बेज दिया इसके बाद से यह अमिर्का में परशिद्ध हो गया वित मंत्री निर्मला सितारमन ने शोंबार को कहा कि ABG CPR का खाता पुरवर्ती UPS सरकार के कारकल में NPA हुआ था बैंकों ने इस घोटाले को आउसत से कम समय में पकड़ा अब इस मामले में कारवाई चल रही है वित मंत्री ने रिजर्ब बैंक के केंद्रिय बोड के निदेशकों के साथ बैठक के बाद कहा कि इस मामले को पकरने का सरे बैंकों को मिलेगा आमत्वर पर बैंक ऐसे मामले को पकरने में 52 से 56 माह का समय लेते हैं CVI के मामले में ABG CPR Limited वा पुर्व चेर्मेन एवं प्रवंध निदेशक रिशी कमलेस अगरवाल सहित अन के खिलाप मामला दर्ज किया है या मामला दो दर्जन बैंकों से धोकाधरी का है या मामला आईशिया आईशिया बैंक के अगुवाई में करिब दो दर्जन बैंकों के गर्जोर के साथ धोकाधरी के लिए दर्ज किया गया है या घोटाला निरव वा चोक्सी के PNB के साथ 14,000 करोर की धोकाधरी मामने से बढ़ा है भारत सरकार ने चीन से जुरे 54 स्मार्टफोन एप पर देश में पावंदी लगा दी है बताया जा रहा है कि इन सभी एप से भारत की सुरक्षा के लिए खत्रा पैदा हो रहा था लोग प्रिये गेम गरेना फ्री फायर और एप लोग एप आदी शामिल है इससे पहले जून 2020 में भारत ने देश की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए टिक टॉक, वीचैट और हेलो साहित उनसर्थ चीनी मुबाइल एप को पती बंधित किया था